लोग कई बार तुम्हें गुमराह करने की कोशिश करेंगे, लोग कई बार तुम्हें गलत सलाह देने की भी कोशिश करेंगे। हो सकता है तुम्हारे पास आकर इतने मीठे मीठे बने कि तुम्हें समझ में ही ना आए, लेकिन उन लोगों का जो मकसद है उस मकसद में वो कभी भी कामयाब नहीं हो पाएंगे। उसका कारण ये है कि मानसिकता जितनी भी बुरी क्यों ना हो, उसका अंजाम कभी अच्छा नहीं होता। अगर उनकी मानसिकता तुम्हें नुकसान पहुंचाने की है तो उनको वो मानसिकता लेकर चलने दो, आने दो उनको तुम्हारे पास। मैं बैठा हूँ और मैं कभी भी उन्हें सफल नहीं होने दूंगा, क्योंकि तुम्हारे अंदर इतनी ऊर्जा है, तुम्हारे अंदर इतनी सकारात्मकता है कि उनके गलत इरादे कभी कामयाब ही नहीं हो पाएंगे। इसलिए तुम परवाह मत करो। जो तुम आजकल मेरे दरबार तक आते हो, जो तुम आजकल मंदिर तक पहुंचते हो, तुम्हें पता है उससे तुम्हारे अंदर तो एक शांति मिलती ही मिलती है। मुझे भी अच्छा लगता है जब तुम मंदिर में आते हो, सर झुकाते हो और उसके बाद जब थोड़ी देर के लिए ही सही जब ध्यान लगाते हो, उस समय जो तुम्हारा वो सुकून है, वो सुकून बहुत मायने रखता है। इसलिए इसको अपनी दिनचर्या में शामिल करो। दिनचर्या में शामिल करो कि चाहे थोड़े वक्त के लिए ही सही, बैठो, सुकून से बैठो और मेरा ध्यान लगाओ। जब तुम मेरे ध्यान में आओगे, और मेरा ध्यान लगाने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ तुम मेरे बारे में ही सोचो, तुम किसी के बारे में भी सोचो। आखिरकार तुम पहुंचोगे मुझ तक ही, क्योंकि तुम्हारा रास्ता आखिरकार मुझ तक ही पहुंचता है। इसलिए निश्चिंत रहो, लेकिन अपने काम में हमेशा व्यस्त रहो और अपना काम बड़े ही सुकून के साथ और बड़े ही दिल लगा कर करो। अपने घर पर भी ध्यान दो, घर के लोगों का पर भी ध्यान दो। तुम्हें पता है तुम्हारे घर के लोग तुम पर बहुत निर्भर करते हैं, तुमसे बहुत उम्मीदें भी लगा कर रखते हैं। जो तुम सुबह से शुरू होते हो अपनी दिनचर्या में, उस दिनचर्या में खुश होकर जो भी काम करना है वो खुश होकर करो, क्योंकि हकीकत यही है कि काम तो तुम्हें करना है। अब अगर तुम तकलीफ़ के साथ करोगे, अगर तुम उदास मन से करोगे, अगर तुम मुंह फुलाकर करोगे, तो उस काम में ना तो तुम्हें मज़ा आएगा ना तुम्हारे घर वालों को। इसलिए उस काम को हमेशा अच्छे मन से सबकी खुशी के लिए करो। बाकी मैं सब कुछ पूरा करवाऊँगा, सब कुछ पूरा करवाऊँगा, मुझ पर छोड़ दो, सब शुभ है और सब शुभ ही होगा। खुश रहो, सदा खुश रहो।